हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि ग्रोसरी का Wholesale Business आप कैसे शुरू करेंगे। जब भी हम किसी भी दुकान पे जाते हैं जहां पे घर की पहली जरूरत, पहली नीड की जब जरूरतें को हम खरीदने जाते हैं तो हम देखते हैं कि वो सारी चीजें अलग-अलग दुकानों पे मिलती है या एक ही स्टोर पे सारी चीजें मिलती हैं, बट वो चीजें दुकानों पे पहुंचती कैसे हैं, ठीक है। और बहुत लोग ऐसे हैं जो होलसेल का बिजनेस करना चाहते हैं उन्हीं की तरह, ठीक है। तो आप ग्रोसरी आइटम का Wholesale Business कैसे शुरू कर सकते हैं, ये बेसिकली उनके लिए है जो लोग बिजनेस की प्लानिंग कर रहे हैं, कोई नया व्यापार करना चाहते हैं, वो भी होलसेल का, ठीक है। होलसेल व्यापार पे बहुत सारी वीडियो ऑलरेडी मैं बना चुका हूं, तो इस वीडियो को आप पूरा जरूर देखिएगा अगर इस तरीके की बिजनेस करने के लिए आप इंटरेस्ट रखते हैं तो। शुरू करते हैं। ग्रोसरी का Wholesale Business अगर आप शुरू करना चाहते हैं तो बेसिकली आप तीन तरीके से कर सकते हैं। तीन तरीके में पहला तरीका होगा, ध्यान से और पूरी वीडियो को अच्छे तरीके से समझिएगा, आपको दोबारा इस होलसेल में कोई वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी और कम शब्दों में अच्छे से आपको हम बताने का प्रयास करेंगे। पहला चीज होता है Wholesale Business, यानी किराना आइटम का, ग्रोसरी स्टोर का होलसेल खोलने के लिए पहली चीज आप कर सकते हैं काउंटर्स, यानी अपनी होलसेल की दुकान खोल सकते हैं। जैसे कि मार्केट में, हर मार्केट में, हर छोटी बड़ी मार्केट में या सिटी में कहीं पे भी आप होलसेल की दुकान खोल सकते हैं। उसका अलग इन्वेस्टमेंट होता है, उसके अलग ग्राहक होते हैं। सारी चीजें हम आपको स्टेप बाय स्टेप समझाते हैं। दूसरा तरीका है दोस्तों, वो है डिस्ट्रीब्यूशनशिप लेके। डिस्ट्रीब्यू किसी भी कंपनी का, अलग-अलग कंपनी की फ्रेंचाइजी डिस्ट्रीब्यूशनशिप लेके आप Wholesale Business से शुरू कर सकते हैं। उसका अलग इन्वेस्टमेंट होगा और उसके ग्राहक अलग होंगे। और तीसरा, सुपर स्टॉकिस्ट बन सकते हैं, किसी एक प्रोडक्ट का सुपर स्टॉकिस्ट ले सकते हैं, जहां पे आपको कई जिले या फिर अपने पूरे जिले को सप्लाई करने के लिए आपको एक अथॉरिटी मिलेगी कि आप ही से लोग ले सकते हैं माल, ठीक है। उसकी इन्वेस्टमेंट अलग होगी, उसके ग्राहक अलग होंगे। अब शुरू करते हैं सबसे पहले काउंटर, यानी अगर आपकी खुद की दुकान लगाना चाहते हैं Grocery Wholesale Business की, तो आप कैसे शुरू करेंगे। देखिए, सबसे पहले तो आपको एक अच्छे मार्केट में कहीं पे भी आप खोलें, एक अच्छी जगह पे होनी चाहिए, वहां पे जहां पे आपके गोडाउन्स अगर आप अलग बनाना चाहें अलग बना दें। एक अच्छी बैठने की जरूरत जगह होनी चाहिए जहां पे ग्राहक अच्छे से आपके दुकान पे पहुंच सके, यानी मार्केट में आपकी दुकान होनी चाहिए। एक गोडाउन होना चाहिए जहां पे, क्योंकि होलसेल का बिजनेस कर रहे हैं तो स्टॉक आपको रखना पड़ेगा, पैसा आपको लगाना पड़ेगा, ठीक है, सारी चीजें बताते हैं। तो होलसेल की दुकान आप खोल सकते हैं जिसमें से ग्रोसरी के, किराने के जितने भी प्रोडक्ट होते हैं, लगभग आपको सारे प्रोडक्ट, आपको लगभग क्या, अगर आप अच्छा खासा दुकान रन करना चाहते हैं तो सभी प्रोडक्ट का एक मेल लगाना पड़ेगा। इसमें आपके ग्राहक जो बनेंगे वो छोटे दुकानदार होंगे जो गांव में, मोहल्ले में, मोड़ पे, आ, गली में, स्कूल पे या इस तरीके की छोटी-छोटी किराना स्टोर या जनरल स्टोर चलाते हैं, वो बनेंगे आपके ग्राहक। इस बिजनेस में इन्वेस्टमेंट जो होगा वो मिनिमम मैं मान के चलता हूं, मैक्सिमम आपके पास कितना पैसा है उतना पैसा इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो कम से कम आपको इस बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए 4 से 5 लाख रुपए होने चाहिए।
ठीक है दोस्तों। और इसके जो ग्राहक होते हैं वही छोटी-छोटी जो दुकानें वाले हैं वो सामान लेके जाएंगे और वो सामान वो अपने, अ, ग्राहक को यानी फुटकर यानी जो आम आदमी उसको वो बेचेंगे, ठीक है, यानी जिसको जरूरत होगा रिटेल करेंगे, ठीक है। काउंटर बिजनेस की जो प्रॉफिट मार्जिन होती है वो दोस्तों होती है पांच परसेंट से लेके दस परसेंट तक। पांच परसेंट से दस परसेंट का मतलब यह है कि मिनिमम पांच परसेंट और मैक्सिमम दस परसेंट से ज्यादा नहीं होने वाली। बहुत प्रोडक्ट पे आपको एक से दो प्रोडक्ट, अ, परसेंट की भी मार्जिन मिलती है काउंटर से अगर आप खोलते हैं। काउंटर से खोलने का मतलब यह है कि आपको बारह से दस से बारह घंटे काउंटर पे समय देना होगा। उसमें और भी बहुत सारे खर्चे होंगे, जैसे कि रैक्स बनवाने में ज़्यादा खर्चा होगा, पूरा लाइट लगवाने में आपका खर्चा होगा, काउंटर में खर्चा होगा, और कम से कम एक से दो लोग आपकी दुकान पे होने चाहिए अगर आप एक बेहतर होलसेल की दुकान चलाना चाहते हैं। अब दूसरा तरीका डिस्ट्रीब्यूशनशिप बिजनेस। डिस्ट्रीब्यूशनशिप होता है दोस्तों, बहुत सारी कंपनियां आपने देखा होगा, जैसे डाबर है, हिमामी है, हिंदुस्तान यूनिलीवर है, इसके बाद आप मतलब बहुत सारी कंपनी है, ठीक है। जितनी भी प्रोडक्ट आप खाते पीते, तेल हो, रिफाइंड हो, मैगी वगैरह हो, या फिर आप कोई आ, किसी भी तरीके की जो कंपनी आप देखते हैं, चाहे आप घर में जो भी प्रोडक्ट यूज करते हैं, नॉर्मल समझिए, ठीक है, हर कंपनी एक डिस्ट्रीब्यूटर मार्केट में बनाती है। मार्केट में डिस्ट्रीब्यूटर बनता है, जिस कंपनी का वो डिस्ट्रीब्यूशन होता है उसका वो प्रोडक्ट मंगाता है, डिस्ट्रीब्यूटर होलसेलर को देता है, होलसेलर रिटेलर को देता है और रिटेलर से ग्राहक तक पहुंचता है, ठीक है। तो आप किसी भी एक कंपनी का डिस्ट्रीब्यूशनशिप ले सकते हैं। डिस्ट्रीब्यूशनशिप ले लिया तो उस मार्केट में जितने भी लोगों की उस प्रोडक्ट, जैसे कि एग्जांपल लेते हैं कि अगर आपने पार्ले का बिस्किट का डिस्ट्रीब्यूशनशिप ले लिया तो उस पार्ले की जितनी भी बिस्किट की जरूरत आपके मार्केट में पड़ेगी वो सिर्फ आप देंगे। तो सोचिए कि देखिए कि एक बिकने वाले प्रोडक्ट अगर आप डिस्ट्रीब्यूशनशिप लेते हैं तो उस प्रोडक्ट का जितना भी आपके मार्केट से सेल होगा, जितने भी होलसेलर या रिटेलर लेंगे वो आपसे ही लेंगे, तो कितना अच्छा आप बिजनेस कर पाएंगे। इस तरीके के बिजनेस स्टार्ट करने के लिए जो आपका इन्वेस्टमेंट होगा वो भी चार से पांच लाख रुपया होगा। ये डिपेंड करता है कि आप किस कंपनी का डिस्ट्रीब्यूशनशिप लेते हैं, क्योंकि बहुत ऐसी कंपनी है जो कि ब्रांड है और उसका सेल बहुत ही ज्यादा है, तो उस हिसाब से आपको इन्वेस्टमेंट भी करना पड़ेगा। क्योंकि किसी भी कंपनी का अगर ऑलरेडी आप जिस मार्केट में रहते हैं उस मार्केट में अगर मान लीजिए पार्ले का ऑलरेडी दस लाख का सेल है, तो वो जब डिस्ट्रीब्यूशनशिप बनाएगी तो दस से बारह लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट कराएगी, ठीक है। तो इस तरीके से इन्वेस्टमेंट होता है, तो वो आपकी कंपनी के ऊपर निर्भर करता है कि आप किस कंपनी का डिस्ट्रीब्यूशनशिप लेते हैं, उस पर निर्भर करता है कि आपका इन्वेस्टमेंट कितना होगा। अच्छा, इसमें जो प्रॉफिट मार्जिन आपको मिलती है वो भी पांच परसेंट से आठ परसेंट तक मिलती है, यानी कि इतना फायदा आपको मिलता है। उसी में आपको लाइसेंस जो भी आप बनवाते हैं, इन सारे बिजनेस में आपको फूड लाइसेंस जीएसटी अनिवार्य होगा, क्योंकि आप होलसेल का बिजनेस कर रहे हैं। इसके बाद जो आपका प्रॉफिट मार्जिन है उसी में से आपके पूरे खर्चे को निकालना है, ठीक है। यानी कि अगर सौ रुपए के सामान में आपको दस रुपए आठ रुपए बच रहा है तो उसमें ही पूरा खर्चा भी निकालना होता है, ये भी आप समझिएगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि ये आपको सीधे पॉकेट में ही चला जाएगा, ये हर बिजनेस में होता है। और अब हम बात करेंगे तीसरा यानी super stockist business. Super stockist business एक ऐसा बिजनेस है दोस्तों जैसे कि जो डिस्ट्रीब्यूटर प्रोडक्ट मंगाता है वो कहाँ से मंगाएगा, वो सुपर स्टॉकिस्ट से मंगाएगा। यानी ये जो सुपर स्टॉकिस्ट होता है ये सीधे कंपनी से जुड़ा होता है, मैन्युफैक्चरिंग से जुड़ा होता है। तो कंपनी वाला सीधे सुपर स्टॉकिस्ट को देता है, सुपर स्टॉकिस्ट डिस्ट्रीब्यूटर को देता है, डिस्ट्रीब्यूटर होलसेलर को देता है, होलसेलर रिटेलर को देता है। ये एक चैन है हर एक अच्छी कंपनी की जो मार्केट में अच्छे से अपने प्रोडक्ट को बेच पा रही है। तो अगर आप किसी कंपनी का सुपर स्टॉकिस्ट लेते हैं, यानी पूरी डिस्ट्रिक्ट आपके अंडर होगी, यानी उस डिस्ट्रिक्ट में जितने डिस्ट्रीब्यूटर बनेंगे, जितने लोग आप सामान लेंगे, जितना सेल होगा वो सारा सेल आपके माध्यम से, यानी आपको पैसा लगा है, आपका ही प्रोडक्ट बिकेगा। सुपर स्टॉकिस्ट में थोड़ा पैसा लगता है, जैसे कि मैंने बताया कि पूरा डिस्ट्रिक्ट, या अगर बहुत बड़ी डिस्ट्रिक्ट है तो डिस्ट्रिक्ट में दो होते हैं, तो फिर भी आपको कुछ तहसील मिलेगी जिसमें आप पूरा कवर करेंगे। वहां पे जितने मार्केट में डिस्ट्रीब्यूटर बनेंगे, जितने बड़े होलसेलर होंगे, वो उनका जो माल है वो आपके यहाँ से ही जाएगा। इसमें कंपनी पूरा अपना काम करती है, कंपनी के लोग भी लगे रहते हैं, तो सब काम आपको नहीं करना रहता है, कुछ बहुत सारे काम कंपनी की जिम्मेदारी पे ही होती है, सिर्फ आपको पैसा लगाना रहता है, ठीक है, खासतौर से ब्रांड प्रोडक्ट में। तो इसमें भी आपका निर्भर करता है कि किस तरीके का प्रोडक्ट, किस कौन सी कंपनी का आप सुपर स्टॉकिस्ट लेते हैं, तो उस पर निर्भर करता है कि आपका कितना इन्वेस्टमेंट होगा। लेकिन लगभग अगर बात करें तो 10 से 15 लाख रुपए इन्वेस्टमेंट आपका लगता है। इसमें जो प्रॉफिट मार्जिन होती है वो 2% से 5% तक होती है। हालांकि इसमें मार्जिन बहुत कम होती है, लेकिन सेल बहुत ज़्यादा होता है, 2% से 5% से ज़्यादा नहीं होता है, 2 से 5%, ठीक है। तो तीन तरीके का होलसेल बिजनेस होता है। अब ये डिपेंड करता है कि आपको क्या अच्छा लगता है, काउंटर यानी दुकान खोल के होलसेल बिजनेस स्टार्ट करना, या डिस्ट्रीब्यूशनशिप लेना जो कि अपने ही मार्केट में सिर्फ बेच पाए, या फिर सुपर स्टॉकिस्ट जो पूरे जिले में बेच पाए। इस पे अलग-अलग भी वीडियो अगर आप चाहते हैं तो ऑलरेडी मैं बना भी चुका हूं, लेकिन अगर आप अब से भी चाहते हैं कि नहीं हम डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस के बारे में एक्सप्लेन और अच्छे से जानना चाहते हैं, या सुपर स्टॉकिस्ट बिजनेस के बारे में अच्छे से जानना चाहते हैं, तो कमेंट जरूर करिएगा। और होलसेल पे भी मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, तो ये भी एक होल, देखो हर कोई होलसेलर ही हुआ, ठीक है। अगर एक रिटेलर, एक गांव में जो बैठा दुकानदार है, वो 12 पीस भी खरीद के लाता है ना, तो वो भी कहता है हम होलसेल में लाए, ठीक है। तो होलसेल का कोई परिभाषा नहीं, हर कोई होलसेल में ही लाता है, ठीक। आप भी अगर अपने घर के लिए कोई ज़्यादा प्रोडक्ट खरीद लिए जिसमें आपको कुछ छूट मिल गया, तो आप भी उससे कहेंगे हम होलसेल में खरीदें। तो होलसेल बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, होलसेल का मतलब हर चीज़ को आप होलसेल कर सकते हैं, ठीक है। इसमें अब डिपेंड करता है किस स्लैब में होलसेल करते हैं, यानी कि एक ग्राहक होलसेल में खरीदते हैं, या एक डिस्ट्रीब्यूटर बनते हैं, एक होलसेलर बनते हैं, एक सुपर स्टॉकिस्ट बनते हैं, या उससे भी ऊपर, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो उस वो हर चीज़ होलसेल में ही काउंट होती है। तो आप किस तरीके का बिजनेस करना चाहते हैं, कितना आपका इन्वेस्टमेंट है, किस तरीके की जगह है, इस पे निर्भर करता है। उम्मीद करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको समझ में आई होगी, अच्छी लगी होगी और बिजनेस की नॉलेज आपको अच्छी से हुई होगी। अगर आपका कोई कंफ्यूजन रह गया हो, कोई सवाल रह गया हो, तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।